जिज्ञासु मित्रों, आज हम आपको और एक विषय लेकर आपके समक्ष प्रेतात्मावाद से संबंधित विषय लेकर आए हैं और वह विषय है अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति अब्राहम लिंकन का। यूं तो लिंकन को लेकर बहुत सारी बातें प्रचलित हैं। आप इंटरनेट पे सर्च करेंगे तो आपको बहुत सारे आर्टिकल, कहानियां, वीडियोस आपको मिलेंगे अब्राहम लिंकन के प्रेत को लेकर, अब्राहम लिंकन के भूत को लेकर। ghost ऑफ लिंकन भी कहीं लिखा होता है, कहीं ghost ऑफ अब्राहम लिंकन भी लिखा होता है। तो इस तरह से कई ऐसी बातें आपको मिल जाएंगी लिंकन से संबंधित। तो अब्राहम लिंकन के एक जीवन को हम थोड़ा समझते हैं तो मृत्यु के बाद की कुछ बातें उनकी हैं, लेकिन अगर हम जीवन को समझेंगे तो मृत्यु के बाद की बातें भी हमें समझ में आनी शुरू हो जाएंगी कि ऐसा कहाँ तक सत्य है। तो अब्राहम लिंकन का जो जन्म था वो बारह फरवरी अठारह सौ नौ में हुआ था और लगभग अठारह सौ अठारह में उनकी माता की मृत्यु हो गई थी। उनको कभी भी माँ का सानिध्य सही से प्राप्त नहीं हुआ। माँ को ऐसे तो बीमारी थी कहते हैं कुछ, लेकिन मुख्य रूप से जो बातें हैं, जो अगर आप पूरे परिवार की दशा को जो बताया जाता है वो यह है कि लिंकन का परिवार जो था वो शापित परिवार था। उनकी माँ जो थी नैन्सी लिंकन जो थी वो, वो उनके ऊपर प्रेत बाधा रहती थी और पूरा परिवार ही शापित था। माँ की मृत्यु हुई और उनके जीवन में भी संघर्ष, पढ़ाई लिखाई उन्होंने कभी भी रेगुलर पढ़ाई लिखाई उनकी नहीं हो पाई। अब हाँ, ये अपनी इच्छा शक्ति से उन्होंने बहुत ही अध्ययन किया और बहुत ही अपने अपने आप को शिक्षित उन्होंने बनाया कि जीवन में वो आगे बढ़ सके, लेकिन कभी भी किसी एक स्कूल में वो सही से पढ़ नहीं पाए, ऐसा भी कहते हैं। तो जीवन में बहुत संघर्ष था। उनके भाई भी थे, मित्र भी थे, उनको भी मृत्यु का सामना बहुत कम उम्र में करना पड़ा, पिता की भी मृत्यु। तो इस प्रकार से एक उनके कोई थे, उनके चाचा या अंकल लगते थे, जिन्होंने उनको समझाया कि देखो, अगर तुम चाहते हो कि तुम लंबा जीवन जियो तो तुम्हें कुछ सीखना पड़ेगा। क्या सीखना पड़ेगा? बोले कि मैं पढ़ाई लिखाई तो कर ही रहा हूँ, सीख ही रहा हूँ बहुत कुछ। बोले कि नहीं, ये सब नहीं, तुम्हें प्रेत विद्या को सीखना पड़ेगा, भूत प्रेत विद्या अर्थात ऑकल्ट। उस समय वहां पर जो ऑकल्ट चलता था, भूत प्रेत संबंधित काला जादू की जो विद्या होती है, वो तुम्हें सीखना पड़ेगा। और उन्होंने फिर वो सीखा, उससे संबंध स्थापित किया और वो सारे ज्ञान को उन्होंने प्राप्त किया और प्रेत आत्माओं को कैसे कंट्रोल में रखना है वो जान गए।
उन्होंने इस विद्या को प्राप्त कर लिया। फिर अपनी पढ़ाई लिखाई भी किए और जाकर पॉलिटिकल कैरियर उन्होंने चुना, राजनीति के कैरियर में वो घुस गए और राजनीति के हेतु पार्टी ज्वाइन कर ली। और वहाँ पर उस समय जो भी था, जिस भी पार्टी के वो भी थे, तो वो अब अपना चुनाव लड़ना, इलेक्शन की तैयारी करना, इन सब कामों में वो लग गए। लेकिन ये जो प्रेत आत्मा, जो भूत प्रेत वाली चीजें थी, ये उनके साथ हमेशा लगी रही, ऐसा नहीं कि उसने साथ छोड़ दिया। तो इन सब चीजों से संघर्ष करते हुए लिंकन, इसलिए लिंकन के जीवन में संघर्ष बहुत है और वो संघर्ष की बहुत बातें करते हैं अपने जीवन के अंदर। उनके जो कोट्स हैं आप देखोगे उसमें संघर्ष करने की ही प्रेरणा अधिक है। क्यों प्रेरणा अधिक है? क्योंकि उनका संपूर्ण जीवन ही संघर्ष। एक तो चलो बाहर से आदमी संघर्ष करता है राजनीति के लिए, वो राज, लड़ रहा है, वो सब एक अलग जगह पर है, लेकिन साथ में एक व्यक्ति का पूरा परिवार प्रेत बाधा से ग्रसित है, माँ मर गई है, पिता भी नहीं है, भाइयों की मृत्यु हो गई है, बिल्कुल अकेला पड़ा हुआ है, जैसे तैसे वो अपने आप को मैनेज कर रहा है। फिर वो विवाह करता है, उसकी शादी होती है और शादी होने के बाद उसकी जो पहली पत्नी है वो मर जाते हैं, तीन बच्चे मर जाते हैं। मतलब कि चलिए इन्होंने कुछ सीख लिया और सीख कर जो है इन्होंने प्रेत आत्माओं को नियंत्रण में रखा, लेकिन परिवार के दूसरे सदस्य जो थे वो उनकी रक्षा नहीं हो पाती थी। तीन तीन बच्चों का मर जाना, वो भी बचपन में, ये बहुत ही उनके लिए दुखदाई था। तो ये बहुत ही उनके लिए दुखदाई था। तो जो ये चीज थी क्यों हुई, तो उसका एक ही कारण बताया जाता है कि ये प्रेतात्माओं के कारण, जो उनके पीछे शैतानी ताकतें थी, जो डिमोनिक पावर्स हम उनको कह सकते हैं। तो डिमोनिक पावर्स वो आत्माएं होती कौन सी हैं जो संसार के भोग में लिप्त होती हैं। पिछले व्याख्यान में आपने सुना कि कौन सी आत्माएं भटकती हैं। वो भटकती हैं जिन्होंने ये नहीं जानने की कोशिश की कि मृत्यु के बाद क्या होगा। उन्होंने मृत्यु को ही सत्य मान लिया और समझा कि मृत्यु में सब खत्म हो जाएगा, इसलिए यावत जीवेत सुखम जीवेत ऋण कृत्वा घृतम पिवेत, जब तक जियो सुख से जियो, कर्जा लेके घी पियो, कौन देखा है कि आत्मा है कि नहीं है, मृत्यु के बाद क्या होगा क्या नहीं होगा। लेकिन तुम्हारे संस्कार है, तुम्हारे कर्म है, कर्मों के फल हैं, तो सब है, तो फिर तो मृत्यु के बाद भी बहुत कुछ है। तो इस ये हमारे शास्त्र, और शास्त्र ही नहीं, विश्व के अलग अलग स्थानों पर जिन्होंने इस प्रेतात्मावाद पर रिसर्च किया, मृत्यु के ऊपर रिसर्च किया, उन्होंने जरूर कुछ ना कुछ पाया है जिससे कि ये प्रमाणित होता है कि मृत्यु के बाद भी जीवन रहता है। तो अब जीवन रहने रहने में बड़ा फर्क है, क्योंकि उस सूक्ष्म लोक में कई कई लोक हैं, उसमें प्रेत लोक भी है, देवलोक भी है, देवता भी रहते हैं, पितर भी रहते हैं।
तो प्रेत वो है जो भटक रहे हैं, जिनका भटकाव है वो प्रेत है, और उनमें जो शैतानी ताकतें हैं वो नरक में रहने वाली ताकतें हैं, तो वो शैतान के रूप में है। फिर देवता भी हैं। तो इस प्रकार से सूक्ष्म योनि में मृत्यु के बाद जो है जीव भटकता है, भोगता है। तो लिंकन, अब्राहम लिंकन ऐसी ही चीज़ों से ग्रसित था। उनका जीवन उनका जीवन जो था वो ऐसी ही चीज़ों से ग्रसित रहा, और ग्रसित रहने के कारण वो दुखों को भोगते रहे, कई व्याधियों से वो गुजरते रहे। तो इस प्रकार से बहुत सारे संघर्ष को करते हुए अब्राहम लिंकन जो थे वो अपने जीवन को बिताते हैं। बहुत दूर अपने माँ से भी उनको दूरी सहन करना पड़ता है, माता की भी मृत्यु बहुत कम उम्र में हो जाती है, और वो अपने आप को स्वशिक्षित करते हैं स्वशिक्षित करते हैं स्वशिक्षित करने के बाद विवाह करते हैं। पहला विवाह जो है पत्नी की मृत्यु जल्दी हो जाती है, फिर सेकंड मैरिज करते हैं जिन मैरी टॉड लिंकन से। मैरी टॉड से उनका सेकंड मैरिज होता है, दूसरा विवाह होता है, और उनसे भी एक संतान की उत्पत्ति होती है जो कि वयस्क तक वो जीवित रहती है। और मैरी टॉड मैरी टॉड की विशेषता थी, विशेषता क्या थी कि पहली जो उनकी पत्नी थी वो प्रेतात्मावाद पर ज्ञान नहीं रखती थी या आध्यात्मिक नहीं थी, थोड़ी सी Spiritual नहीं थी वो, लेकिन मैरी टॉड Spiritual थी। और अब्राहम लिंकन ने मैरी टॉड से शादी करना चुना भी इसीलिए क्योंकि ये Spiritual है, ये प्रेत आत्माओं के रहस्य को समझती है, तो ये इसमें बहुत ही सहायक होगी मेरे जीवन में, क्योंकि मैं हमेशा इन चीज़ों से घिरा रहता हूँ। ये उनका जीवन काल है, तो उसमें हमेशा इन चीज़ों से घिरे रहते हैं और मैरी टॉड इसमें सहायक होगी। तो वो अपने जैसी उनकी समस्या थी उन्होंने वैसा ही विवाह कर लिया और मैरी टॉड से उनका फिर दूसरा सेकंड मैरिज जो है मैरी टॉड से उनका होता है। अब जो लिंकन थे, अब लिंकन जो है अपना लिंकन ने अपना जीवन जो है वो आगे बढ़ता रहा, राष्ट्रपति बने अठारह सौ इकसठ में, पैंसठ तक वो राष्ट्रपति रहे और पैंसठ में उनकी मृत्यु हो गई, आकस्मिक मृत्यु उनकी हुई। और उसके बाद फिर जो लोग हैं वो लिंकन के बारे में बाद में बहुत सारी बातें करते हैं। ये भी कहा जाता है कि लिंकन जो हैं वो व्हाइट हाउस के अंदर, अमेरिका के व्हाइट हाउस में ही रहते हैं और वो प्रेत रूप में वहां पर उनका वास है। कई लोगों ने इसको देखा भी, कई लोगों ने इसको बात बात करते हैं, इसको देखने की बात करते हैं, जबकि कई ऐसी घटनाएं भी घटी बाद में जो कि ये प्रमाणित करते हैं कि लिंकन, हाँ लिंकन वहाँ पर रहते हैं। तो नीदरलैंड की महारानी एक बार अमेरिका घूमने गई तो वो वहाँ पर व्हाइट हाउस में कहते हैं कि वहाँ पर रुकी, और जब वो रुकी थी तो उन्होंने रात को जो है किसी ने दरवाज़ा नॉक किया, दरवाज़ा खटखटाया, और जब वो दरवाज़ा खोलती हैं रात के समय, आधी रात बीत चुकी थी, जब वो दरवाज़ा खोलती हैं तो वो दरवाजे से थोड़ी दूरी पर उन्होंने देखा कि एक आदमी खड़ा है। उन्होंने पूछा कि कौन, तो वो आदमी मुड़ा, और जैसे ही मुड़ा तो वो अब्राहम लिंकन थे। तो अब्राहम लिंकन थे तो देख के डर गए कि भाई ये कहाँ से आ गए, तो इनकी तो मृत्यु हो चुकी है। वो डर के आ गए, वो बेहोश हो गए वहाँ। सुबह जब हुआ तो लोगों ने उनको दरवाजे के पास बेहोशी बेहोशी की अवस्था में उनको वहां पर पाया। तो इस प्रकार से एक नहीं अनेकों घटनाएं घटी। किसी ने लिंकन को खिड़की के पास खड़े देखा, व्हाइट हाउस की जो बिल्डिंग है उसकी जो खिड़की है उस खिड़की के पास खड़े देखा लिंकन को। किसी ने लिंकन को पार्क में घूमते हुए देखा, कई फोटोएं खींची गई जिसमें लिंकन की छाया या किसी प्रेत आत्मा की छाया भी आ गई। तो इस तरह से लोगों का कहना है कि व्हाइट हाउस के अंदर, कुछ लोगों का यह भी मानना है कि व्हाइट हाउस के अंदर मात्र अब्राहम लिंकन का भूत नहीं है, और भी कई प्रेत आत्माएं हैं। तो पहले बहुत ज़्यादा दिखती थी, और उनका फिर बाद में एक और मान्यता सामने आई कि सेकेंड वर्ल्ड वार जो हुआ, द्वितीय विश्व युद्ध जो हुआ, उसके बाद से कई चीज़ें दिखना कम हुई, लेकिन उसके पहले बहुत ही ज़्यादा दिखाई देती थी, बहुत बड़ी समस्या थी। और व्हाइट हाउस के एक क्षेत्र को सील करके रखा गया था, कुछ इस तरह की ही बातें थी। बाद में शायद उसे खोल दिया गया उपयोग के लिए। तो इस प्रकार के चीज़ें अब्राहम लिंकन के साथ जुड़ी हुई हैं। तो अब्राहम लिंकन का पूरा जीवन ही एक तरह से हाउंटेड लाइफ था। आप देखेंगे तो हाउंटेड लाइफ था। मृत्यु के बाद भी उनके कारण से व्हाइट हाउस को हाउंटेड प्लेस में गिना जाता है, ये एक हाउंटेड प्लेस है। तो इस प्रकार से भूत प्रेत की कई कहानियां हैं, कई बातें हैं जो व्हाइट हाउस से जुड़ी हुई हैं और विशेष रूप से अब्राहम लिंकन से जुड़ी हुई हैं। तो लिंकन को कई जगहों पर, एक बार तो कहते हैं कि इंग्लैंड के प्रधानमंत्री शायद वहां पर गए थे। तो आप ये सब बातें नेट पे सर्च कर सकते हैं, क्योंकि ये भी एक विषय है अब्राहम लिंकन का और पाश्चात्य पश्चिम का विषय है, तो हम आपको बताते हुए इसमें वीडियो आपके लिए डाल रहे हैं। लेकिन अगर आप इंटरनेट पे सर्च करेंगे तो आपको अब्राहम लिंकन की प्रेत आत्मा और उनके मरने के बाद के भूत बनने की जो बातें हैं वो अनेकों रूप से पड़ी हुई हैं, छाई हुई हैं, वायरल है वो सब सारी चीज़ें।
इसलिए कोई नई बात नहीं है। लेकिन फिर भी हम इस चैनल में प्रेत आत्मा तंत्र की चर्चा कर रहे हैं, तो हमने विलियम क्रुक्स, william james और कई वैज्ञानिक जिन्होंने इस पर शोध किया है उनके बारे में हमने आपको बताया। तो ये अब्राहम लिंकन का भी एक विषय, यद्यपि अब्राहम लिंकन ने शोध वोध नहीं किया है कोई, अब्राहम लिंकन भूत प्रेतों से लड़ना जानते थे, उनको अपने कंट्रोल में करना जानते थे, ये बात सामने खुलकर आती है। लेकिन उनके परिवार के दूसरे सदस्य वो प्रेत बाधा के कारण और शैतानी ताकतों के कारण उनकी मृत्यु होती रही। उनके चार बच्चे वो भी जीवित नहीं बचे, अर्थात उनका खानदान आगे नहीं चल पाया, वो भी जीवित नहीं बचे, और लिंकन की भी मृत्यु आकस्मिक हो गई। तो दो शादियां उन्होंने की, पहले पत्नी मर गई, माँ भी पहले भी बहुत कम उम्र में उनकी मृत्यु हो गई। तो ये पूरा जीवन अब्राहम लिंकन का था। तो उनकी राजनीतिक सफलता के पीछे भी कुछ लोग ये मानते हैं कि राजनीतिक सफलता के पीछे भूत प्रेतों का हाथ था, क्योंकि वो भूत प्रेतों को कंट्रोल में रख सकते थे। तो उनके कुछ प्रेत आत्माएं ऐसी भी थी जो उनकी सहायता करती थी राजनीति के क्षेत्र में। इसलिए भारत में भी जो ज्योतिष विद्या है उनकी एक मान्यता है कि राजनीति के क्षेत्र में राहु बहुत हेल्पफुल होता है, राहु सहायता करता है। और राहु ग्रह जो है वो छाया ग्रह है, छायाओं का ग्रह है, जो छाया रूप में रहती हैं चीजें उनका ग्रह है, उनके प्रभाव का विकास कर देता है। तो इस प्रकार से कई मान्यताएं जिससे प्रमाणित होती है लिंकन का जीवन प्रेत बाधित था, और मरने के बाद वो प्रेत रूप में कई लोगों ने उनको व्हाइट हाउस के अंदर टहलते हुए, घूमते हुए, कई लोगों ने आवाजें सुनी, कई लोगों ने आवाजें सुनी। तो इस प्रकार से जिन्होंने आवाजें सुनी उनके बारे में भी बहुत सारी बातें आती हैं कि भाई कि जैसे कि एक और घटना इसमें आती है कि राष्ट्रपति Harry S Truman, Harry S Truman जो है वो राष्ट्रपति थे। तो वो उन्होंने नौ बजे वो अपने बिस्तर पे चले गए सोने के लिए, और छः घंटे बाद उन्हें दरवाज़ा खटखटाने की आवाज़ सुनाई दी। उन्होंने दरवाज़ा खोला, बेडरूम के दरवाजे के जब उन्होंने आवाज़ सुनाई दी तो उन्होंने खोला और खोल के देखा तो कोई नहीं था। फिर वो बाहर आए, हॉल में आए, गलियारे में घूमे, कहीं पर भी उनको कोई दिखाई नहीं दिया, लेकिन नॉक नॉक की आवाज़। फिर वो अपने रूम में आ गए, फिर सोचे कि चलो अब रूम में आकर फिर से सो जाते, लेट जाते कुछ देर और आराम करते हैं, फिर जाकर उठेंगे। दरवाज़ा अपना बंद किया और लेट गए। लेटने के बाद उन्हें ऐसा लगा जैसे कि उनके कमरे में ही कोई घूम रहा है, और वो जो चलने की जो आवाज़ थी, जो चलने का जो स्टाइल था, जो जिस तरह की आवाज़, जब लिंकन जीवित थे ना, जब अब्राहम लिंकन जीवित थे, तो जब वो चलते थे फर्श पर तो एक साउंड होती थी उस समय।
एक आवाज़ होती थी। तो प्रत्येक व्यक्ति का एक आवाज़ होता है। जैसे कि ना आपको मैं बताऊं, कई लोग ऐसे अपने घर में होते हैं कि जैसे मान लीजिए कोई सीढ़ियाँ चल के आ रहा है या कोई पैदल चल के आ रहा है, तो अगर आपके ना घर के लोग हैं, आपके माता पिता हैं, तो आप उनके पद चापों से ही पकड़ लेंगे कि हाँ ये मेरे पिताजी आ रहे हैं, ये मेरी माँ आ रही है, ये मेरा भाई आ रहा है, क्योंकि वो जब चलता है तो इसी इस तरह की ध्वनि बनती है। तो लिंकन जब चलते थे तो एक प्रकार की खास तरह की ध्वनि उत्पन्न होती थी, तो वही आवाज लोग सुनते थे। और उस समय ट्रूमैन ने भी, जो राष्ट्रपति थे, जो उन्होंने भी वही आवाज सुना और वो बड़े घबरा गए, बड़े भयभीत हो गए उस आवाज को सुनकर। हैरी एस ट्रूमैन जो प्रेसिडेंट थे। तो इस प्रकार से कई लोगों ने कई प्रकार से उन्होंने अनुभव किया व्हाइट हाउस के अंदर अब्राहम लिंकन की प्रेत आत्मा को, एक बार नहीं कई बार। और कई बार लोगों ने प्रेत बाधा को अनुभव किया, प्रेत आत्मा और प्रेत बाधा को भी अनुभव किया, अर्थात उनके ऊपर अटैक्स भी हुए। तो ये अटैक्स जो थी, जो लोग उस खासकर उस क्षेत्र में घूमते थे जहां पर लिंकन रहते थे, तो वो लोग ज़्यादा इस तरह की चीज़ों को अनुभव करते थे। तो इसलिए ये अब चीज़ें हैं। उन्नीस सौ बयालीस में जैसा मैंने आपको बताया कि नीदरलैंड की रानी विल्हे विल्हेल्मिना जो थी, उन्होंने लिंकन को देखा और बेहोश हो गए। तो इस प्रकार से कई ऐसी घटनाएं हैं, कई कई ऐसी चीजें हैं जो व्हाइट हाउस के अंदर रही हैं। किसी ने खिड़की के पास देख लिया। उन्नीस सौ नवासी में, नाइनटीन एटी नाइन, एक लेख छपा था जिसमें कि इसके बारे में बताया जा चुका है कि हाँ ऐसी ऐसी घटनाएं व्हाइट हाउस में होती रही हैं। तो इस प्रकार की कई, एक बार कोई विदेश से कोई नेता आए, वो अपने कुत्ते को लेकर आए, और जब वो अपने कुत्ते को लेकर आए तो उनको जो जगह जो दी गई वो अब्राहम लिंकन से संबंधित थी। उनको बेडरूम दे दिया गया जहां पर शायद अब्राहम लिंकन पहले रह चुके थे। तो उनका जो कुत्ता था वो उस रूम में कभी घुसने के लिए तैयार ही ना हो, उसको रूम में घुसते ही उसकी हालत खराब हो जाए, अब वो रूम से बाहर भाग जाए और फिर लोग उसको जबरदस्ती, बाकी हर जगह जाने के लिए तैयार, लेकिन उस रूम में वो जाने के लिए तैयार नहीं होता। तो ऐसी कई कहानियां लिंकन से संबंधित हैं और उनका संपूर्ण जीवन जो था वो प्रेत बाधा में बीता, ये बात भी है। और कई लोगों ने उनके जीवन में इसका नुकसान भी बहुत हुआ उन्हें, और कुछ लाभ भी उन्हें प्राप्त हो, हो पाया। तो ये हमें चीज़ें सामने आती हैं लिंकन के जीवन से प्रेत आत्मा से संबंधित। तो प्रेत आत्माओं का स्वरूप क्या होता है और ये कैसी होती हैं, किस प्रकार से कितने प्रकार की हो सकती हैं, तो इन सब पर आगे अभी कुछ और समय तक चर्चाएं चलती रहेंगी। तो अभी हम लिंकन से संबंधित इस विचार को यहाँ पर विराम देते हैं। धन्यवाद।
Divya Srijan के इस चैनल पर भारतीय दर्शन शास्त्र, योग, अध्यात्म और आयुर्वेद जैसे मानव कल्याणकारी विषयों पर चर्चा होती है। अतः इस चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करके इसे आगे बढ़ाने में सहयोग करें। बेल आइकन टच करके हमारे आगे आने वाली वीडियो की जानकारी नोटिफिकेशंस में प्राप्त करें और कमेंट करके आप इन विषयों पर अपने प्रश्न भी पूछ सकते हैं। धन्यवाद।